मैं अपने देवतुल्य सभी कारकरताओं का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ के हजारों की संख्या के अंदर एक बहुत एतिहासिक नमांगन पत्र आज दाखिल किया गया मैं समझता हूँ के शायद पंचकुला में पहली बार किसी एक नमांगन पत्र के अंदर इतने कारकरता इतना जनसमू जो है वो देखने को मिला है ये इस बात का प्रतीक है कि पंचकूला की जनता ने मन बना लिया है पंचकूला की जनता ने तै कर लिया है कि तीसरी बार पंचकूला से भारतिय जनता पार्टी जीत करके जाएगी और यहां से मैं जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूँ यदि वो मुझे तीसरी बार विधानसवा के अंदर भेजते हैं तो मैं जादा कुछ नहीं कहूंगा मैं यह नहीं कहूंगा कि पंचकूला को पैरिस बनाऊंगा पंचकूला को सच्छ सुंदर और हरा भरा पंचकूला बनाना मेरा लक्ष है पंचकुला का विकास मेरा लक्ष है पंचकुला की तरक्की मेरा लक्ष है पंचकुला के युवाओं को रोजगार देना पंचकुला के माताओं बहनों की सुरक्षा करना पंचकुला के अंदर रोजगार के नए अबसर परदान करना ये मेरी प्राथमिकता रहेगी और जो का कोई रह गया है उसको हम सब मिलकर के पूरा करेंगे सरकार किसी भी समिधानिक संकट के अंदर नहीं है कि सरकार इतनी मजबूत है कि कोई भी संकट को कि बड़े द्रिड निश्चे के साथ होसले के साथ उसको जेल भी सकती है उसको नाकाम भी कर सकती है देखे ये तो कॉंगर्स के पार्टी के अब कौन सी कॉंगर्स की लिस्ट आएगी चार लिस्टे आनी है एक हुड़ा कॉंग्रस की लिस्ट आने वाली है एक शैलजा कॉंग्रस की लिस्ट आने वाली है एक गुर्जेवाला जी की कॉंग्रस की लिस्ट आने वाली है और एक कैप्टन अजे सिंग यादव की लिस्ट आने वाली है अब कौन कौन से चार कैंडिडेट पंचकुला के अंदर किस किस कांगरस से आएंगे इसका हमें इंतजार है